Hello friends, welcome to Manju knitting channel. Friends, ये देखिए आज आपके लिए कितना सुंदर, कितना प्यारा सा डिज़ाइन लेके आई हूँ। इसे आप किसी भी प्रोजेक्ट पे डाल सकते हो। हर प्रोजेक्ट पे ये डिज़ाइन बहुत सुंदर लगने वाला है। इसे आप ladies sweater, जैकेट, बच्चों का sweater, फ्रॉक, स्टॉल, मफलर कुछ भी बना लें। gents sweater पे भी डाल सकते हैं, हाफ बाजू, फुल बाजू। हर प्रोजेक्ट पे ये डिज़ाइन बहुत सुंदर लगने वाला है। ये फ्रंट साइड से हमें ऐसे नज़र आएगा और बैक साइड से, ये देखिए बैक साइड से ये ऐसे नज़र आएगा। इस डिज़ाइन को आप किसी भी कलर में बना लें, लाइट कलर में बना लें, डार्क कलर में बना लें, किसी भी कलर में बना लें, हर कलर में ये डिज़ाइन खिल के आएगा। इस डिज़ाइन को बनाने के लिए जो हमें फंदे लेने हैं, टेन के मल्टीपल से आपने फंदे डालने हैं, टेन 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 ऐसे करके फंदे डालते जाना है। लास्ट में आपने पांच फंदे एक्स्ट्रा डालने हैं और दो फंदे आपने एस स्टिच के लिए डालने हैं। तो ये डिज़ाइन आपके प्रोजेक्ट पे बिल्कुल अच्छी तरह से सेट आ जाएगा। इस डिज़ाइन को आप किसी भी कलर में बना लेना, लाइट कलर में, डार्क कलर में, किसी भी कलर में बना लेना, हर कलर में ये डिज़ाइन खिल के आएगा। अगर आप मेरे साथ साथ इस डिज़ाइन को बनाएंगे तो ये डिज़ाइन बिल्कुल आसानी से बनता जाएगा। फ्रेंड्स, मैं पूरा बोल बोल के रिपीट करती जाऊंगी, आप मेरे साथ साथ बनाते जाना तो बिल्कुल आसानी से बनेगा। फ्रेंड्स, मैं पूरी कोशिश करती हूँ, जब भी कोई डिज़ाइन बताती हूँ पूरी कोशिश करती हूँ कि मैं उस डिज़ाइन को पूरा बोल बोल के रिपीट करूँ, ताकि जब भी आप उस डिज़ाइन को बनाने लगें, डिज़ाइन बनाते समय आपको कोई मुश्किल ना आए, आप बिल्कुल आसानी से उस डिज़ाइन को बना लें। तो फ्रेंड्स, मेरी आपसे हम्बल रिक्वेस्ट है, अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है, आप नए हैं मेरे चैनल पर, तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंड्स में शेयर करें, बेल आइकन ज़रूर प्रेस किया करें ताकि आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। तो चलो इस डिज़ाइन को बनाना शुरू करते हैं। पहले फंदे डाल के हम बॉर्डर बनाएंगे। ये देखिए, मैंने एक फंदा सीधा, एक फंदा उल्टा, ऐसा वाला बॉर्डर बनाया। अगर आपने बॉर्डर के ऊपर फंदे बढ़ाने हैं तो ऐसा करेंगे, बॉर्डर की जो लास्ट वाली रो है पूरा बॉर्डर बना लेना। लास्ट वाली रो है उसमें आपने जितने फंदे आठ दस जितने भी फंदे बढ़ाने हैं उसमें बढ़ा लेना, क्योंकि सीधी साइड से इस डिज़ाइन को हमें फिर शुरू करना है। तो चलो इस डिज़ाइन को बनाना हम शुरू करते हैं। कैसे बनाएंगे, ये देखिए मैंने टेन के मल्टीपल से फंदे डालिए हैं, पाँच फंदे एक्स्ट्रा डाले हैं, दो फंदे एस स्टिच के लिए डाले हैं, ट्वेंटी सेवन फंदे डालिए हैं। डिज़ाइन की फ़र्स्ट रो से इसे बनाना हम शुरू कर रहे हैं। ये देखिए मैंने एक फंदा सीधा, एक फंदा उल्टा, ऐसा वाला दो रो का बॉर्डर भी बनाया है। यहाँ से फ़र्स्ट रो से हम डिज़ाइन को बुनना शुरू कर रहे हैं। तो पहला फंदा स्किप कर लेंगे, फिर ये पांच फंदे हम सीधे बुनेंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच। पाँच फंदे सीधे बना लिए। फिर यहाँ पे जाली बनाएंगे, ये देखिए जाली बनाएंगे। अब इन पांच फंदों को ये देखिए ऐसे सिलाई बीच में डालते जाना, एक, दो, तीन, चार और ये पाँच। पांच फंदे हमने इकट्ठे लेने हैं। ये देखिए सिलाई डाल ली हमने। फिर इस सिलाई को पीछे की तरफ से ले जाना है, पीछे की तरफ से हमने इसे एक फंदा बनाना है, पांच फंदों का एक फंदा बनाना है। तो अगर आपसे पांच फंदों का एक फंदा आसानी से नहीं बन रहा है तो तीन फंदों को पहले इस सिलाई पे ले आए, फिर अगले दो फंदे, ये देखिए अगले दो फंदे पीछे की तरफ ले जाएं और इसे हम ये देखिए एक फंदा बनाया। अब ये तीन फंदे एक एक फंदा करके इसके ऊपर से ड्रॉप करते जाएंगे तो हमारा पांच फंदों का एक फंदा ये देखिए आसानी से बन जाएगा। ये देखिए आसानी से बन जाएगा। ऐसे पांच फंदों का एक फंदा बनाना है। फिर से जाली बना लेंगे, फिर पांच फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार, पाँच। फिर से जाली बनाएंगे और तीन फंदे इधर निकाल लेंगे, ये देखिए। फिर अगले वाले दो फंदे पीछे की तरफ से दो का पहले एक करेंगे, फिर इन तीन फंदों को भी एक एक करके ऊपर से ड्रॉप कर देंगे, तीन फंदों को। ये हमारा पांच फंदों का एक फंदा बन जाएगा। जाली बनाएंगे, फिर से पांच फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार और ये पाँच। एस स्टिच सीधा बुन के निकालेंगे। यहाँ पे डिज़ाइन की फर्स्ट रो हमारी कंप्लीट हुई। डिज़ाइन की सेकंड रो, पहला फंदा स्किप करेंगे और पूरे फंदे हम उल्टा बनाएंगे। उल्टी रो में कोई डिज़ाइन नहीं चलेगा, पूरे फंदे हमें उल्टा उल्टा बनाने हैं, इसलिए मैं आपको सीधी रो बना के बताती जाऊंगी। उल्टी रो आपने बनाते जाना है, पूरे उल्टे उल्टे फंदे बनाते हुए। एक उल्टी रो बना के बता रही हूँ आपको, बाकी आपने खुद बनाते जाना है और मैं सीधी रो में आपको डिज़ाइन बताती जाऊंगी।
स्टिच भी हमें उल्टी रो बना रहे हैं तो इसे उल्टा बुनना है। डिज़ाइन की थर्ड रो पे आ गए। थर्ड रो में पहला फंदा हम स्किप करेंगे, फिर छः फंदे हम सीधे बनाएंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः। छः फंदे सीधे बना लिए। फिर इधर जाली बनाएंगे। ये जो पांच फंदों का एक फंदा बनाया था उसे सीधा बुन लेंगे। फिर से जाली बनाएंगे। अब सात फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात। जाली बनाएंगे। फिर एक फंदा सीधा, फिर से जाली, फिर इधर हमने छः फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः। फ्रेंड्स, अगर आप ज़्यादा फंदों पे जब बनाएंगे इस डिज़ाइन को तो इधर छः फंदे आए हैं तो इधर सात आए हैं तो फिर इधर सात सात आएंगे सेंटर में। लास्ट में जब बनाओगे तब छः फंदे आएंगे। ठीक है फ्रेंड्स, जब आपने ज़्यादा फंदों पे बनाओगे तो शुरू में छः फंदे आएंगे, फिर जैसे यहाँ पे सात फंदे आए हैं, फिर आगे भी फंदों पे सात फंदे आएंगे, फिर आगे भी सात फंदे आएंगे। जब आप लास्ट वाले फंदे बनाएंगे वहाँ पे आपके छः फंदे आएंगे। उल्टी रो, फोर्थ रो, पूरे फंदे हम उल्टा बुनेंगे। डिज़ाइन की फिफ्थ रो पे आगे पहला फंदा स्किप करेंगे, फिर जाली बनाएंगे, फिर वैसे ही पांच फंदे, ये देखिए एक, दो, तीन, तीन फंदे निकाल लिए, फिर अगले दो फंदे पीछे की तरफ ले जाएंगे, एक फंदा बनाएंगे, फिर इन तीन फंदों को भी ऊपर ऊपर से निकालते जाएंगे। पांच फंदों का एक फंदा बना लिया, ये देखिए एक फंदा बना लिया। फिर से जाली बनाएंगे और पांच फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार, पाँच। फिर से जाली बनाएंगे। फिर अगर आप पांच फंदों को इकट्ठा लेके आसानी से बना सकते हैं, पीछे से पांच फंदों का एक फंदा, तो वो भी बना सकते हैं। मैं बोल रही हूँ आपको अगर परेशानी आए तो फिर आप ऐसे भी बना सकते हैं कि तीन फंदे इधर निकाल लें, फिर दो फंदों को, ये देखिए मैं पांच फंदे बना रही हूँ, मेरे से नहीं बन रहे हैं, तो तीन फंदे इधर निकाल लें, फिर इन दो फंदों को लेके ये देखिए पीछे से एक फंदा बना लें, फिर इन तीनों को ऊपर से ड्रॉप कर दें।
एक, दो, तीन। ऐसे भी आप पांच फंदों का एक फंदा बना सकते हैं। फिर जाली बनाएंगे, फिर पांच फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, पाँच बना लिए। फिर से हम जाली बनाएंगे, इन तीन फंदों को इधर निकाल लेंगे, दो फंदों को पीछे से हमने दो का एक कर लिया, फिर इन तीन फंदों को ऊपर से ड्रॉप कर देंगे, फिर जाली बनाएंगे, एस स्टिच सीधा आएगा। यहाँ पे फिफ्थ रो कंप्लीट हुई डिज़ाइन की। सिक्स्थ रो, सिक्स्थ रो में पूरे फंदे उल्टा बनाएंगे। डिज़ाइन की सेवन्थ रो, पहला फंदा स्किप करेंगे, फिर एक फंदा सीधा जाली बनाएंगे, फिर से एक फंदा सीधा, फिर से जाली, फिर सात फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, सात फंदे सीधे बना लिए। फिर से हम जाली बनाएंगे, एक फंदा सीधा, ये देखिए जो पाँच का एक बनाया था उस पर एक फंदा सीधा आएगा और दोनों साइड पे जाली आएगी। फिर से जाली बनाएंगे, फिर से सात फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात। फिर जाली बनाएंगे, एक फंदा सीधा, फिर से जाली, फिर से एक फंदा सीधा, एस स्टिच हमारा सीधा आएगा। यहाँ पे हमारी सेवन्थ रो कंप्लीट हुई। एट्थ रो पूरे फंदे हम उल्टा बनाएंगे। फ्रेंड्स, ये हमारा वन टू एट रो का डिज़ाइन है जो मैंने अभी आपको बना के बताया। फ्रेंड्स, अगर आपने मेरे साथ साथ बनाया होगा तो आपका डिज़ाइन भी ऐसे ही बन के आया होगा। इसे बना के ज़रूर ट्राई करना और मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना। ये देखिए, ये उल्टी रो तो हमें पूरी साफ सारे फंदे उल्टे उल्टे ही बनाने हैं, सीधी रो में ही हमारा डिज़ाइन चलेगा। बनाने में बहुत आसान है और बनने में बहुत जल्दी बन के तैयार हो जाता है ये डिज़ाइन। इसे ज़रूर बना के देखना, बहुत सुंदर लगने वाला डिज़ाइन है फ्रेंड्स। उल्टी रो में एस स्टिच उल्टा बनाएंगे। ये देखिए, ये डिज़ाइन हमारा ऐसे बन के आएगा। ये देखिए, ज़्यादा फंदों पे बनाओगे तो ये ऐसे बन के आएगा। इसे बना के ज़रूर ट्राई करना। आपसे मेरी हम्बल रिक्वेस्ट है, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना। Thank you for your time. आगे मिलेंगे नई वीडियो के साथ।